नमस्कार, Live Bihar देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं स्नेहा गुप्ता। आजकल बिहार की राजनीति में अगर चर्चा हो रही है तो वो है मुख्यमंत्री Nitish kumar के उत्तराधिकारी की। आखिरकार कौन बनेगा मुख्यमंत्री Nitish kumar का उत्तराधिकारी, और जवाब में इन दिनों manish verma का नाम सामने आ रहा है। मंगलवार के दिन jdu के राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष संजय झा ने manish verma को jdu की सदस्यता दिलाई और आज का दिन manish verma के लिए एक और खुशखबरी लेके आया, जहां पे उनको राष्ट्रीय महासचिव बना दिया गया है। एक तरफ जहां बार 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 हो रही है मुख्यमंत्री Nitish kumar की, लेकिन manish verma की अगर हम बात करें तो ये दोनों काफ़ी दिनों से एक दूसरे के साथ थे, नालंदा के हैं, साथ में एक ही जाति से आते हैं, यानी कि कुर्मी जाति से, और दोनों की जो जोड़ी है वो काफ़ी दिनों से लोग देखते भी आए हैं। और ये वही manish verma है जिन्होंने कुर्ता पैजामा पहन के सफ़ेद काफ़ी प्रचार प्रसार किया था और साथ में अपना चेहरा भी बना रहे थे। धीरे धीरे वक्त के साथ तस्वीरें साफ हो गई और सीधे तौर पे जो चीज़ें सामने आई है वो साफ होते नज़र आ रही है। सीधे तौर पे manish verma को जिस तरीके से राष्ट्रीय महासचिव बनाया गया और कहीं ना कहीं अब ये जो बातें छन के सामने आ रही है कि उनको मुख्यमंत्री Nitish kumar का उत्तराधिकारी कहा जा रहा है, तो कहीं ना कहीं ये बातें सच सामने आ रही है। बता दें कि उड़ीसा कैडर के पूर्व आईएएस अधिकारी व मुख्यमंत्री Nitish kumar के पूर्व सचिव manish kumar verma ने मंगलवार को jdu की सदस्यता ली थी। jdu के कार्यकारी अध्यक्ष संजय झा ने इन्हें पार्टी में ज्वाइन करवाया था, जिसके दौरान विजय कुमार चौधरी और प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा भी मौजूद थे। 2000 बैच के manish verma पटना और पूर्णिया के डीएम भी रह चुके हैं। jdu की सदस्यता ग्रहण करने के बाद manish kumar verma ने कहा कि पहले jdu उनके दिल में था और अब दल में आ चुका है। manish kumar verma को पार्टी ने राष्ट्रीय महासचिव बना दिया है। सीधे तौर पे जिस तरीके की बातें सामने आ रही थी और बिहार की राजनीति की यही खास बात है कि यहाँ कब क्या कुछ हो जाएगा ये पता भी नहीं चलता। और मुख्यमंत्री Nitish kumar की अगर हम बात करें तो बिहार की राजनीति में मुख्यमंत्री Nitish kumar को चाणक्य कहा जाता है। सीधे तौर पे उनके दाएं हाथ को भी नहीं पता कि उनका बायां हाथ क्या कुछ करेगा, और यही रणनीति मुख्यमंत्री Nitish kumar की हमेशा रही है। और जो दांव उन्होंने manish verma पे खेला है, देखना होगा आगे क्या कुछ रंग लाता है। इसके साथ सीधे तौर पे राष्ट्रीय महासचिव बन चुके हैं। प्रचार प्रसार की भी अगर हम बात करें तो कई महीनों से जो manish verma है वो सफ़ेद कुर्ता पजामा में दिख रहे थे, जहां पर वो एक तरफ अपना चेहरा भी बना रहे थे, दूसरे तरफ पार्टी का प्रचार प्रसार भी कर रहे थे। और लोगों को ये बातें तब समझ में आने लगी जब ये चर्चा होने लगी कि आखिरकार मुख्यमंत्री Nitish kumar का उत्तराधिकारी कौन होगा, जिसको लेके लगातार कयासों का बाजार गर्म हो रहा था। और अब उन सारी बातों पे पूर्ण विराम कहीं ना कहीं manish verma को राष्ट्रीय महासचिव बनाकर मुख्यमंत्री Nitish kumar ने लगा दिया है। अब देखना होगा कि बिहार की राजनीति में और क्या कुछ होता है। अब बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।